Hello friends, welcome back to our YouTube platform Vk Learning Hub. Continue करते हैं हमारे करंट अफेयर के session को, जिसमें हम देखेंगे April Month की अभी तक Complete Current Affairs जो आने वाले आपके सभी एग्जाम्स व डेली जानकारी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। और साथ ही हमारे ये सेशंस बाइलिंगुअल होते हैं ताकि किसी भी लैंग्वेज प्रेफरेंस एस्पिरेंट को प्रॉब्लम ना हो। और जितने भी क्वेश्चन होंगे सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे गाइज। सो video को ध्यान से व अंत तक देखें। एंड मोर ओवर दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी हमारे लिए सजेशन या फिर आपका कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। We will definitely look into it. तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं हमारे आज के महत्वपूर्ण session को और सीखते हैं काफ़ी कुछ नया इस video से। बिफोर this, हमारे साथ रेगुलर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें and press the bell icon for upcoming notifications and share this video to your loved ones so that more people can join us. Video को अंत तक देखें एंड यूजफुल लगे, हेल्पफुल लगे तो लाइक करना ना भूलें। So now first question is guys, यहाँ पे पूछा गया है संयुक्त सैन्य अभ्यास जो वज्र प्रहार है दोस्तों वो निम्न में से भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ है। तो यहाँ पे आपको बताना है सही आंसर की अगर यहाँ पे हम बात करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे ऑप्शन नंबर टू अमेरिका और भारत के बीच दोस्तों ये वज्र प्रहार नाम से जो एक्सरसाइज है, मिलिट्री एक्सरसाइज, ये आयोजित की गई है। इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे हम बात करेंगे तो हम मिलिट्री जितनी भी एक्सरसाइज होती है दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे हम कुछ इंपॉर्टेंट जो हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि इंद्र जो है दोस्तों ये भारत और रूस के बीच आयोजित होने वाली एक एक्सरसाइज है। इसी के साथ सिम्बेक्स जो है वो भारत और सिंगापुर के बीच होती है। यहाँ पे एक अग्नि योद्धा जो है दोस्तों ये भी भारत और सिंगापुर, तो आप इकट्ठी याद करें ताकि आपको आसानी हो। भारत और सिंगापुर से रिलेटेड यहाँ पे सिम्बेक्स, अग्नि, बोल्ड, कुरुक्षेत्र जो हैं ये वाली होती हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच होने वाली, तो उनमें हम देखेंगे यहाँ पे शेलवैक्स युद्ध अभ्यास, जिसका एक तो नाम ही है तो ये भी जरूर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड एक अभी जो हमने देखी वज्र प्रहार, ये भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच होने वाली कुछ एक्सरसाइज हैं। और भारत और श्रीलंका की अगर हम बात करें तो स्लिनेक्स जो है दोस्तों ये भारत और श्रीलंका के बीच होने वाली एक एक्सरसाइज है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है, इनको ज़रूर से ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए होगा दोस्तों यहाँ पे कि हाल ही में हुई I S S F shooting विश्व कप दो हज़ार इक्कीस में कौन देश जो है वो शीर्ष पर रहा है। यहाँ पे हम I S S F जो शूटिंग वर्ल्ड कप दो हज़ार इक्कीस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा भारत जो है यहाँ पे विजेता रहा है। शीर्ष देश पर रहने वाला हमारा देश भारत, यहाँ पे option number one will be the correct answer. इसके बारे में डिस्कस करेंगे तो आप यहाँ पे नोट करेंगे गाइज कि इंडियन टीम टूर्नामेंट में बारह जो है दोस्तों यहाँ पे हमने स्वर्ण पदक जीते हैं, सात जो है यहाँ पे हमने रजत और छः जो है कांस्य पदक जीते हैं। टोटल की बात करें तो यहाँ पे पच्चीस मेडल जीतकर देश भारत जो है वो प्रथम स्थान पर यहाँ पे रहा है। एंड आप यहाँ पे रीड कर पाएंगे। अगर हम बात करेंगे कि I S S F के बारे में तो फुल फॉर्म जरूर से याद रखेंगे, the International Shooting Sports Federation. And साथ ही जो इसका हेडक्वार्टर है गाइज वो है जर्मनी के म्यूनिख में। एंड जो प्रेसिडेंट हैं हाल ही में वो हैं व्लादिमीर लिशिन। एंड इसकी स्थापना जो है दोस्तों वो उन्नीस सौ सात में हुई थी। तो ये था इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे होगा कि निम्न में से किसके द्वारा दोस्तों यहाँ पे नेम्स ऑफ द वीमेन पुस्तक जो है ये लिखी गई है। तो अगर हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों नेम्स ऑफ द वीमेन जो बुक है दोस्तों ये यहाँ पे लिखी गई है ऑप्शन नंबर फोर में आप देखेंगे जीत थाइल के द्वारा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल सही रहेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस बुक का नाम जरूर ध्यान में रखेंगे, नेम्स ऑफ द वीमेन जो बुक है ये लिखी गई है जीत थाइल के द्वारा, यहाँ पे ध्यान में देंगे। एंड यहाँ पे आप इसका कवर पेज भी देख पाएंगे। तो इसके बारे में अगर हम कुछ नोट करें तो आप देखेंगे कि जीत थाइल जो है दोस्तों इन्होंने नेम्स ऑफ द वीमेन जो बुक है इसको यहाँ पे लिखा है। इस पुस्तक में दोस्तों उन्होंने उन महिलाओं के बारे में उल्लेख किया है जिनकी भूमिकाएं दोस्तों यहाँ पे गॉस्पेल में दबा दी गई थी और कम कर दी गई थी या फिर मिटा दी गई थी, तो उनके बारे में उन्होंने यहाँ पे लिखा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए काफ़ी आप इसको ध्यान में रखेंगे। एंड आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा क्वेश्चन नंबर फोर है गाइज कि निम्न में से किसे हाल ही में दो हज़ार बीस का सरस्वती सम्मान पुरस्कार जो है वो दिया गया है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सरस्वती अवार्ड फॉर 2020 के लिए दोस्तों तो ये दिया गया है यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री आप जरूर से यहाँ पे करेक्ट टिक कर लेंगे। एंड यहाँ पे आप इमेज में भी देख पाएंगे सरस्वती सम्मान 2020 जो पुरस्कार है वो इनको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि हाल ही में दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाने वाला देश का जो पहला राज्य है दोस्तों वो कौन सा बन गया है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो two green energy efficient cities बनाने वाला पहला राज्य कौन बना है? Bihar will be the correct answer रहेगा आपका। यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन आप नोट करेंगे जो यहाँ पे सही आंसर होगा। तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखें। एंड आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे आप कुछ नोट करेंगे कि बिहार के दोस्तों इसके अलावा अगर हम देखें तो बिहार के जो राजगीर और बोधगया को जो है यहाँ पे ये दो शहर हैं जिनको पूर्ण रूप से हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाया जाएगा। इसके अलावा अगर हम देखें तो हमने ऑप्शन में देखा उत्तर प्रदेश के बारे में, तो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड जो करंट अफेयर हाल ही में है वो है उत्तर प्रदेश ने दो हज़ार बीस तक दोस्तों यूपी के हर गरीब के पास घर होने की घोषणा की है। तो ये भी आप जरूर से इसमें ध्यान में रखेंगे। कब तक की है? दो हज़ार बाईस तक यहाँ पे करने को बोला है। किस राज्य ने किया है? उत्तर प्रदेश ने यह घोषणा की है। तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा सिक्स क्वेश्चन है कि निम्न में से हाल ही में वर्ल्ड Bank ने फिस्कल ईयर यहाँ पे दो हज़ार बाईस के लिए भारत की जो जीडीपी है वो कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। अगर हम जीडीपी ऑफ इंडिया की बात करें तो फिस्कल ईयर दो हज़ार बाईस ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे अनुमान लगाया गया है दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री आप नोट करेंगे टेन पॉइंट वन परसेंट जो है यहाँ पे होने को बोला गया है वर्ल्ड Bank के द्वारा। तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। एंड इसके बारे में अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड Bank का हेडक्वार्टर कहाँ पर है अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है दोस्तों। और इसकी स्थापना जो है वो हुई थी नाइनटीन फोर्टी फोर में, तो इसका भी ध्यान में जरूर से रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि निम्न में से किसे हाल ही में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यहाँ पे अगर हम दादा साहेब फाल्के अवार्ड की बात करेंगे दोस्तों तो ये हाल ही में दिया गया है रजनीकांत को, और यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा, तो ध्यान में रखें। एंड यहाँ पे आप भी इनको देख पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखें तो नोट करेंगे कि दादा साहेब जो फाल्के अवार्ड है दोस्तों ये इंडिया का हाईएस्ट अवार्ड है सिनेमा के क्षेत्र में, और इसकी जो स्थापना जो इसकी शुरुआत हुई थी दोस्तों वो उन्नीस सौ यहाँ पे उनहत्तर में हुई थी, 1969। तो ये जरूर से आप ध्यान में रखें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट अगर बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि हाल ही में जारी आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है। आईसीसी ओडीआई रैंकिंग की अगर हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे शीर्ष पर रहे हैं विराट कोहली। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे थ्री देख पाएंगे जो बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखेंगे इंपॉर्टेंट है तो नोट करेंगे कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जिसे हम आईसीसी बोलते हैं वो दोस्तों एक वर्ल्ड की गवर्निंग बॉडी है क्रिकेट के लिए। और यहाँ पे जो इसके चेयरपर्सन है दोस्तों हाल ही में वो हैं ग्रेग बार्कले। यहाँ पे सीईओ जो हैं दोस्तों, तो ये अक्सर पूछा जाता है, सीईओ जो हैं दोस्तों वो हैं मनु सहानी, तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा, हाल ही में स्वेज नहर में फंसे किस मालवाहक जहाज को निकाला गया है। तो ये न्यूज़ काफ़ी चर्चा में रही दोस्तों, आपने नोट की होगी। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से जो है स्वेज नहर जो ये सुएज कैनाल है दोस्तों, इसमें जो है ये काफ़ी बड़ा जो जहाज़ है ये ऐसे फंस गया था, इसको हाल ही में निकाला गया है। इसका नाम क्या है वो आपको यहाँ पे बताना है। सही आंसर की यहाँ पे बात करेंगे तो एवर गिवन नाम से जो है इसका नाम है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट जो है बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा, ध्यान में रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। एंड सुएज कैनाल के बारे में भी यहाँ पे देखेंगे जो इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप कुछ पॉइंट नोट करेंगे कि इजिप्ट की है दोस्तों, पहली बात तो ये इजिप्ट में जो है स्वेज जो नहर है ये, इसमें छः दिन तक ये विशालकाय जो माल जहाज़ था दोस्तों एवर गिवन ये फंसा रहा, जिसकी लेंथ की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों चार सौ मीटर जो है इसकी लंबाई है। और यहाँ पे आप सुएज कैनाल के बारे में देखेंगे तो सुएज कैनाल जो है दोस्तों ये एक कनेक्टिंग जो कैनाल है दोस्तों किस किस के कनेक्ट करती है, मेडिटेरेनियन सी और साथ ही रेड सी को। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है, तो ध्यान में रखें। एंड इसकी लेंथ की अगर बात करेंगे कैनाल की तो वो है 193.3 किलोमीटर, तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखें, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि निम्न में से कौन हाल ही में ईएसआईसी के लिए महानिदेशक बनाए गए हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ईएसआईसी के दोस्तों जो यहाँ पे डायरेक्टर जनरल चुने गए हैं, कौन चुने गए हैं, सही आंसर आपका होगा मुखमीत एम भाटिया। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे थ्री जो है बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा, आप यहाँ पे नोट कर लेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ऑप्शन नंबर थ्री मुखमीत एम भाटिया को यहाँ पे ईएसआईसी के लिए महानिदेशक के रूप में चुना गया है। तो यहाँ पे आप दोस्तों यहाँ पे नोट कर पाएंगे कि भाटिया जी जो दोस्तों यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस को कर्मचारी राज्य बीमा, इसकी फुल फॉर्म ध्यान में रखेंगे, ईएसआईसी की एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के जो है महानिदेशक के रूप में कार्यभार संभालेंगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा इलेवन के बारे में अगर हम यहाँ पे डिस्कस करें तो आप ध्यान में देंगे कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के जेंडर गैप सूचकांक दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो यहाँ पे कौन शीर्ष पर रहा है। अगर हम जेंडर गैप इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा Ireland will be the correct answer. तो आप देख पाएंगे ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसके बारे में देखते हैं आगे, इसके कुछ जो जितना इंपॉर्टेंट बनता है वो हम नोट करेंगे कि वैश्विक आर्थिक मंच की जो वैश्विक लैंगिक भेदभाव जो यहाँ पे अनुपात आया है दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में वो एक सौ छप्पन देशों की लिस्ट जारी की गई थी। और अगर हम इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भारत का जो स्थान है वो दोस्तों एक सौ चालीसवें नंबर पर रहा है। तो यहाँ पे नोट करेंगे कि इंडिया की रैंकिंग जो है वो वन फोर्टी है। और साथ ही अगर हम बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में तो इसके बारे में आप ध्यान में दें, हेडक्वार्टर जो है इसका स्विट्जरलैंड में है। और अगर हम इसकी फाउंडर की बात करें तो वो भी आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं, क्लॉस जो है यहाँ पे। एंड जो इसकी स्थापना हुई थी वो 1971 में हुई थी। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे, क्वेश्चन होगा आपके लिए यहाँ पे, निम्न में से कौन देश जानवरों के लिए कोविड नाइन्टीन का टीका विकसित करने वाला पहला देश बन गया है? तो यहाँ पे दोस्तों कोविड उन्नीस के लिए जो वैक्सीन बनाने वाला पहला देश बना है, क्या नाम है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप देखेंगे four will be the correct answer. रूस के द्वारा दोस्तों पहली बार जो है यहाँ पे कोविड उन्नीस का टीका जानवरों के लिए भी बनाया गया है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखें, इंपॉर्टेंट रहेगा अगला क्वेश्चन आपके लिए, निम्न में से किस झील को संरक्षित आर्द्रभूमि घोषित किया गया है? अगर हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों प्रोटेक्टेड वेटलैंड के रूप में किस लेक को जो है यहाँ पे घोषणा की है करने के लिए, तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा जो जम्मू कश्मीर की लेक है दोस्तों। तो आप ध्यान देंगे ऑप्शन नंबर टू में डल लेक जो है यहाँ पे संरक्षित और आर्द्रभूमि के रूप में यहाँ पे घोषित की गई है। तो डल झील, और यहाँ पे आप कुछ इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं, नोट करेंगे कि जम्मू कश्मीर में जो वेटलैंड संरक्षण पर काफ़ी जोर दिया जा रहा है और इसमें इसके साथ ही दोस्तों जो वुलर और डल और जो यहाँ पे निगिन शनासार जो झील हैं दोस्तों, यहाँ पे आप नाम देख सकते हैं, उन सभी को यहाँ पे संरक्षित वेटलैंड घोषित किया गया है। तो इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे कुछ इस तरह से देख सकते हैं, काफ़ी जो है सुंदर जो है ये लेक हैं और यहाँ पे आप देख पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा फोर्टीन का है, निम्न में से किस भारतीय राज्यपाल को कलिंग रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो किसे किया गया है दोस्तों, किस इंडियन गवर्नर को यहाँ पे अवार्ड दिया गया है, कलिंग रत्न अवार्ड से सम्मानित किया है? यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, आंध्र प्रदेश के जो गवर्नर हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका बिल्कुल सही रहेगा, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा तेलंगाना राज्य से रिलेटेड अगर हम यहाँ पे करंट अफेयर की बात करेंगे तो ध्यान देंगे तेलंगाना राज्य में भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र जो है वो स्थापित किया जाएगा हाल ही में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये जो है अभी हाल ही में जो है सी एच एस एल के एग्जाम में भी पूछा गया है। तो मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, जितने भी हमारे क्वेश्चन होते हैं वो मोस्ट सेलेक्टिव हैं एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके हर एक एग्जाम के लिए, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। तो वीडियो अगर अच्छी लगे अंत तक देखें एंड लाइक जरूर करके जाए। यहाँ पे हम इसके बारे में बात करते हैं, आंध्र प्रदेश की बात आई है क्वेश्चन में, तो आंध्र प्रदेश के बारे में देखेंगे, कैपिटल जो है अमरावती आप सभी को पता है। नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स ध्यान में देंगे तो थर्टीन है, गवर्नर है बी हरिश्चंद्रन एंड यहाँ पे सीएम जो है वो वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं। यहाँ पे जो बी एस यहाँ पे हरिश्चंद्रन है दोस्तों, इन्हीं को ये है यहाँ पे आपने ऊपर जो है क्वेश्चन देखा है, अवार्ड से सम्मानित किया गया है। एंड लोकसभा की सीटें, राज्यसभा की सीटें ध्यान में देंगे, अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, ट्वेंटी फाइव एंड इलेवन रहेंगी, तो इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा फिफ्टीन का, निम्न में से कौन सा Railway जोन भारत का पहला पूर्ण विद्युतीकृत Railway जोन बन गया है? तो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइज, अगर हम बात करें India's first fully electrified railway zone की, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे टू जो है बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। वेस्ट सेंट्रल Railway जोन जो है दोस्तों वो हाल ही में यहाँ पे फुली इलेक्ट्रीफाइड जो है वो बनाया गया है एंड यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करेंगे तो ध्यान में देंगे कि हाल ही में पुस्तक सुपारी पालन का विमोचन एम वेंकैया नायडू द्वारा यहाँ पे किया गया है। यह जो पुस्तक है दोस्तों ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो अगर हम इस बुक की बात करेंगे दोस्तों तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री में आप देखेंगे doctor Shailendra Joshi will be the correct answer. तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है आपका बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। इनके द्वारा ये जो बुक है दोस्तों सुपारी पालन, ये लिखी गई है, जिसका यहाँ पे विमोचन किया गया है एम वेंकैया नायडू के द्वारा। तो ये भी आप जरूर से नोट करेंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे इनके बारे में नोट करेंगे तो सुपारी पालन जो बुक है दोस्तों ये तेलंगाना के पूर्व मुख्य सचिव दोस्तों जिनका नाम है श्री एस के जोशी, यहाँ पे उनके द्वारा लिखित बुक है। और ये जो बुक है दोस्तों ये equity calling towards people centric दोस्तों यहाँ पे गवर्नेंस का जो है तेलुगु अनुवाद है। तो ये भी आप जरूर से इसमें ध्यान में रखेंगे। अगला अगर पढ़े क्वेश्चन है दोस्तों 17 का, निम्न में से किस देश में पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 की आयोजित यहाँ पे किए जाएंगे? तो यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों men's boxing world championship 2023 to be held in, तो कहाँ पर होंगे दोस्तों? सही आंसर यहाँ पे होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 उज्बेकिस्तान में। तो उज्बेकिस्तान में दोस्तों जो है 2023 में जो है यहाँ पे पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप आयोजित की जाएगी। नेक्स्ट बढ़ते हैं और यहाँ पे हम बात करते हैं उज्बेकिस्तान के बारे में, आप नोट कर लेंगे। उज्बेकिस्तान की अगर कैपिटल है दोस्तों वो ध्यान में रखें ताशकंद है, और यहाँ पे जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम भी आप यहाँ पे नोट करेंगे, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ें अगर हम, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा गाइस 18 का, निम्न में से कौन भारत के पहले पर्यावरण मंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो पहले पर्यावरण मंत्री दोस्तों हमारे फर्स्ट एनवायरमेंटल मिनिस्टर जो हैं दोस्तों हाल ही में जो है पास्ड अवे रिसेंटली, उनका नाम क्या है वो आपको यहाँ पे बताना है। सही आंसर यहाँ पे आपका रहेगा गाइज ऑप्शन नंबर 3 दिग्विजय सिंह जो है Jhala will be the correct answer. Option number 3 आप यहाँ पे मैच करेंगे जो बिल्कुल आपका यहाँ पे सही आंसर रहेगा। तो यहाँ पे इमेज में भी आप देख पाएंगे एंड नोट करेंगे कि दिग्विजय सिंह जो है दोस्तों यहाँ पे इनका पूरा नाम है झाला, इनका यहाँ पे जो है पूरा कार्यकाल देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ये जो है इंडिया के फर्स्ट एनवायरनमेंट मिनिस्टर रहे हैं, union deputy minister of ecology और साथ ही एनवायरनमेंट यहाँ पे रहे हैं। ये टाइम पीरियड रहा है इनका 1982 से 1984 तक, तो ध्यान में दें। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन है 19, हाल ही में व्हाट्सअप विद मी नामक जो बुक है दोस्तों ये किसके द्वारा लिखी गई है? अगर हम यहाँ पे बात करें बुक दोस्तों व्हाट्सअप विद मी जो बुक है ये लिखी गई है यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 टिस्का चोपड़ा के द्वारा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 जो है आपका बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। टिस्का चोपड़ा ने यहाँ पे व्हाट्सअप विद मी जो बुक है दोस्तों इसको लिखा है, यहाँ पे इमेज में भी आप देख पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन है यहाँ पे निम्न में से कौन हाल ही में अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में चुने गए हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों इस बार का। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ध्यान में देखेंगे रिसेंटली जो इलेक्टेड है दोस्तों 48 नंबर पे चीफ जस्टिस जो हैं बनाए गए हैं, इनका नाम है दोस्तों यहाँ पे N V Ramana. Option number 2 देखेंगे जो बिल्कुल यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा, ध्यान में दें। एंड नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखेंगे तो इमेज में भी आप देख सकते हैं, तो आप नोट करेंगे गाइस राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने यहाँ पे जस्टिस एन वी रमना को सी जे आई के रूप में यहाँ पे शपथ दिलाई है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो पूछा यह भी जा सकता है कि कौन से नंबर के हैं, तो ये 48 नंबर के जो हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनेंगे। और साथ ही ये दोस्तों वर्तमान मुख्य जो न्यायाधीश हैं शरद अरविंद सिंह जो बोबड़े हैं दोस्तों उनका स्थान यहाँ पे लेंगे, जो 23 अप्रैल को यहाँ पे रिटायर हो रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे है कि निम्न में से किस राज्य के हापुस आम को जीआई टैग यहाँ पे दिया गया है। अगर हम बात करें हापुस मैंगो जो है दोस्तों उसको जीआई टैग दिया गया है, किस जो है राज्य से बिलोंग करता है यहाँ पे। अगर सही आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर वन ध्यान में देंगे, Maharashtra will be the correct answer रहेगा आपका। ऑप्शन नंबर वन जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा। यहाँ पे आप इसके बारे में यहाँ पे देखेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें ऑप्शन वाइज तो ऑप्शन में हमने बात की सिक्किम की भी, तो सिक्किम राज्य से रिलेटेड जो Current Affairs है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो वो है कि हाल ही में स्कूली छात्रों के लिए यहाँ पे मासिक माइक्रो छात्रवृत्ति कार्यक्रम का जो शुरू किया गया है, ये आरंभ की गई है, ये भी देश में पहली बार की गई है। सिक्किम राज्य के द्वारा स्कूली छात्रों के लिए मासिक माइक्रो छात्रवृत्ति जो है कार्यक्रम शुरू किया गया है। यहाँ पे हमने बात की है ऑप्शन वाइज देखें तो स्टेट महाराष्ट्र के बारे में जान लेते हैं। कुछ बेसिक डिटेल्स हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कैपिटल आप सभी को पता है मुंबई है, डिस्ट्रिक्ट है थर्टी सिक्स। इंपॉर्टेंट यहाँ पे पार्क जरूर ध्यान में दे लेंगे, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे चंदौली है, पेंच है, नवेगांव है, गोगामल पार्क है, संजय गांधी है। गवर्नर ध्यान में देंगे बी एस कोश्यारी, सी एम है उद्धव ठाकरे, लोकसभा राज्यसभा सीटें जरूर से ध्यान में दे लेंगे, फोर्टी एट और नाइनटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए तीसवां जो है जी डी बिरला पुरस्कार यहाँ पे जीता है। अगर हम बात करें यहाँ पे thirtieth G D Birla award for scientific research के लिए गाइस, तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू आप यहाँ पे देखेंगे सुमन चक्रवर्ती के द्वारा यहाँ पे ये पुरस्कार जीता गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ध्यान में रखेंगे ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी थ्री का, निम्न में से कौन हाल ही में वियतनाम के नए प्रधानमंत्री बने हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ वियतनाम दोस्तों, तो हाल ही में जो चुने गए हैं फाम मिन चिन जो है इनका नाम है। ऑप्शन नंबर थ्री में आप यहाँ पे देखेंगे जो बिल्कुल आपका यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड हाल ही में इनको यहाँ पे प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है, इमेज में भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी फोर की B C C I A C U के नए प्रमुख जो हैं वो हाल ही में कौन बनाए गए हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें B C C I A C U के जो हाल ही में न्यू हेड चुने गए हैं दोस्तों, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है शबीर खंडवाला, ऑप्शन नंबर फोर जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा, इसको भी जरूर से ध्यान में रखेंगे। तो ये आपका जो है बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। एंड नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आप इनके बारे में जान पाएंगे। तो अगर हम नोट करेंगे तो गुजरात के पूर्व डीजीपी है दोस्तों ये शबीर हुसैन शेख दम खंडवाला जो है इनका पूरा नाम है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बीसीसीआई की जो है भ्रष्टाचार रोधी इकाई एसीयू की फुल फॉर्म ध्यान में रख सकते हैं आप। भ्रष्टाचार रोधी इकाई जो है यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म रहेगी, उसके जो है प्रमुख के रूप में यहाँ पे चुने गए हैं। और ये पद किसकी जगह पे जो है स्थान लेंगे, अजीत सिंह की जगह पे ये जो है कार्यभार संभालेंगे। तो यहाँ पे खासकर एक एसीयू की जो है फुल फॉर्म ध्यान में रखेंगे, एंटी करप्शन यूनिट है, तो ये यहाँ पे इसके लिए है। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि निम्न में से कौन हाल ही में विप्रो कंपनी के नए एमडी के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अगर हम बात करें दोस्तों new MD of Wipro company, तो यहाँ पे चुने गए हैं option number three Sarah Adam Gage को यहाँ पे चुना गया है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे जो बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। तो यहाँ पे गाइस हम इससे रिलेटेड भी नोट करते हैं कि विप्रो ने जो दोस्तों हाल ही में सारा एडम को यहाँ पे सिर्फ ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के लिए जो है यहाँ पे मैनेजिंग डायरेक्टर एमडी के रूप में चुना है। तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे, सिर्फ ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के लिए ही यहाँ पे चुना गया है। अगला अगर हम बात करें क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर होगा कि निम्न में से हाल ही में आईएमएफ के द्वारा दोस्तों हाल ही में जो वित्त वर्ष है हमारा दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए भारत की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो यहाँ पे अगर हम सही आंसर की बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर टू आप देखेंगे बारह पॉइंट पाँच will be the correct answer. तो बारह पॉइंट जो है पाँच है वो हाल ही में भारत की विकास दर जो है दो हज़ार बीस जो इक्कीस बाईस के लिए आईएमएफ के द्वारा यहाँ पे होने का अनुमान लगाया गया है। और यहाँ पे नोट करेंगे आप, इंपॉर्टेंट है आईएमएफ की full form International Monetary Fund. And यहाँ पे अगर हम देखें तो ये एक सौ नब्बे कंट्रीज़ का जो है समूह है। और अगर हम इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो वॉशिंगटन डीसी यूएस में हेडक्वार्टर है। एमडी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो स्थापना हुई थी इसकी दोस्तों वो उन्नीस सौ पैंतालीस में की गई थी। इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देखेंगे, हाल ही में स्पोर्ट्स एक्सचेंज ने किसे अपने नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? तो दोस्तों यहाँ पे स्पोर्ट्स एक्सचेंज के द्वारा नए ब्रांड एम्बेसडर जो चुने गए हैं यहाँ पे पृथ्वी शॉ, ऑप्शन नंबर फोर आप यहाँ पे देखेंगे जो बिल्कुल आपका यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा। तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखें। एंड यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं क्रिकेटर हैं। तो सबसे तेज़ी अभी हाल ही में जो है उभरने वाले प्लेटफॉर्म पर यहाँ पे स्पोर्ट्स एक्सचेंज के द्वारा दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊर्जावान जो होनहार क्रिकेटर माने गए हैं वो पृथ्वी शॉ को यहाँ पे इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी एट का कि हाल ही में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महिला नाविक कौन बनी है? तो यहाँ पे गाइस फर्स्ट जो है वीमेन सेलर ऑफ इंडिया दोस्तों जिन्होंने यहाँ पे क्वालिफाई किया है ओलंपिक को, क्या नाम है उनका? यहाँ पे सही आंसर होगा आपका Nethra Kumanan will be the correct answer. ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ऑप्शन नंबर टू आप यहाँ पे ध्यान में देंगे जो यहाँ पे सही आंसर रहेगा। तो यहाँ पे आप इमेज में भी देख पाएंगे। एंड इनके बारे में यहाँ पे आप नोट करेंगे गाइज कि टोक्यो में जो होने वाले खेल हैं दोस्तों कहाँ पर होंगे, ओलंपिक टोक्यो में होंगे इस बार के। तो वहाँ पर देश के जो चार यहाँ पे सेलर ने हिस्सा लिया है और जिनमें से नेत्रा कुमानन जो है वो टोक्यो खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला सेलर बन चुकी हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी नाइन का कि निम्न में से किस देश ने बिम्स्टेक मंत्रिपरिषद की सत्रहवीं बैठक की मेज़बानी की है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे सेवनटीन्थ मीटिंग ऑफ बिम्स्टेक दोस्तों, तो यहाँ पे किस कहाँ पर आयोजित की गई है? सही आंसर यहाँ पे आपका रहेगा श्रीलंका में इस बार की की गई है। ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा। कौन कौन से देश आते हैं वो जरूर से ध्यान में रखेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो बिम्स्टेक के बारे में। बांग्लादेश जैसे हो गया, भूटान, इंडिया एंड यहाँ पे म्यांमार हो गया, नेपाल हो गया, श्रीलंका एंड थाईलैंड जो कंट्रीज़ हैं ये सभी इसमें आती हैं। और इंपॉर्टेंट है तो नोट करेंगे कि Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation जो है बिम्स्टेक की फुल फॉर्म रहेगी, जिसका हेडक्वार्टर है ढाका में और इसकी स्थापना जो है वो नाइनटीन नाइन्टी सेवन में हुई थी। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हमने जान लिया है तो ध्यान में रखें। एंड नेक्स्ट आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन होगा कि भारत की पहली महिला क्रिकेटर जो कमेंटेटर हैं दोस्तों उनका हाल ही में निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? यहाँ पे सही आंसर की बात करेंगे तो Chandra Naidu will be the correct answer. Option number one आप देखेंगे जो बिल्कुल आपका यहाँ पे सही आंसर रहेगा। ये थी भारत की पहली महिला क्रिकेटर जो है कमेंटेटर के रूप में उभरी थी चंद्रा नायडू, जिनका हाल ही में निधन निधन हो यहाँ पे हो गया है। एंड इमेज में भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे है कि हाल ही में देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार दो हज़ार बीस से निम्न में से किसको सम्मानित किया गया है? अगर हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार ट्वेंटी ट्वेंटी, तो ये हाल ही में दिया गया है आशुतोष भारद्वाज को। ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा, तो इसे भी ध्यान में रखें। Option number four will be the correct answer. यहाँ पे आप इमेज में देख पाएंगे एंड नोट करेंगे जो प्रसिद्ध देवी शंकर अवस्थी हैं दोस्तों, इन्होंने यहाँ पे ये हैं विपुल हिंदी जो गद्य और उनके पत्रकार हैं दोस्तों, आलोचक हैं, साथ ही आशुतोष भारद्वाज, इनको यहाँ पे इनकी जो कृति है दोस्तों उसके पितृवध के लिए यहाँ पे ये जो पुरस्कार है इससे सम्मानित किया गया है। एंड नेक्स्ट अगर हम बढ़ें, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा, निम्न में से Nilima Rani my mother my hero नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये जो बुक है दोस्तों ये हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई है? डॉक्टर अच्युत सामंत के द्वारा यहाँ पे ये बुक जो है वो लिखी गई है। ऑप्शन नंबर टू जो है आपका बिल्कुल यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा। एंड यहाँ पे इमेज में भी आप इनको देख पाएंगे। नेक्स्ट आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि निम्न में से किस देश ने हाल ही में आर्कटिक महासागर में ध्रुवीय रेशम मार्ग बनाने की अपील की है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, किस देश के द्वारा यहाँ पे किया जा रहा है? तो यहाँ पे गाइज चीन विल बी आपका सही आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे जो बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। चीन जो देश है दोस्तों इसने हाल ही में आर्कटिक जो महासागर है अपना, वहाँ पर जो है पूरा सिल्क रूट बनाने का जो है ध्रुवीय रेशम मार्ग जो है बनाने की यहाँ पे अपील की है। एंड नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे इसके बारे में देखें तो आप नोट करेंगे जलवायु परिवर्तन के चलते दोस्तों यहाँ पे क्यों किया जा रहा है, तो जलवायु परिवर्तन के चलते बर्फ़ से ढके आर्कटिक महासागर के कुछ हिस्से जो हैं वो पिघल जाने के कारण दोस्तों यहाँ पे चीन ने ध्रुवीय रेशम मार्ग के निर्माण में अपनी रुचि दिखाई है। इसके साथ ही दोस्तों चीन ने इसे अपनी बेल्ट एंड रोड पहल के साथ एकीकृत करने की योजना भी जो है इसको लेकर बना रहा है। तो ये आप इसके बारे में ध्यान रखेंगे। एंड यहाँ पे आप देख पाएंगे ये चाइना है एंड ये जो रूट आपका देख पाएंगे कुछ इस तरह से ये रूट जो है बनकर तैयार रहेगा। और आर्कटिक यहाँ पे इसके जो है आप देख पाएंगे जो साउथ चाइना सी है एंड नॉर्थ पैसिफिक सी है, आर्कटिक ओशन के जो है यहाँ पे लेकर जो है ये पूरा रूट जो है बनाने के लिए अपील की गई है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगला क्वेश्चन आपका, आप निम्न में से कौन हाल ही में वीवो कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किए गए हैं? यहाँ पे वीवो कंपनी ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में किसे चुना है दोस्तों? तो यहाँ पे सही आंसर आपका होगा Virat Kohli will be the correct answer. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर वन जो है बिल्कुल आपका करेक्टली मैच करेगा, ध्यान में रखेंगे। एंड यहाँ पे आप देख पाएंगे चाइनीज जो स्मार्टफोन कंपनी है वीवो, उन्होंने हाल ही में विराट कोहली को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को छत्तीसगढ़ी वीरनी पुरस्कार दिया गया है? तो यहाँ पे अगर हम बात करें अवार्ड, इस अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है दोस्तों? छत्तीसगढ़ी जो वीरनी अवार्ड है ये हाल ही में किसको दिया गया है? तो Dutee Chand will be the correct answer. यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर आप देखेंगे बिल्कुल आपका सही आंसर रहेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं ये किस खेल से जो है बिलोंग करती हैं, एथलीट हैं दोस्तों, धावक हैं एक, तो दुती चंद यहाँ पे इमेज में भी आप देख पाएंगे। अगला क्वेश्चन अगर हम बात करें यहाँ पे थर्टी सिक्स है, निम्न में से किसके द्वारा दुनिया का पहला माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर जो है नैनो स्निफर लॉन्च किया गया है? तो किसके द्वारा किया गया है दोस्तों दुनिया का पहला माइक्रो सेंसर? यहाँ पे अगर हम सही आंसर की बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं दोस्तों यहाँ पे रमेश पोखरियाल निशंक जी द्वारा यहाँ पे इसको जो है लॉन्च किया गया है, ध्यान में रखेंगे। एंड इनके अलावा यहाँ पे हम एक्स्ट्रा में जाने तो अगर हम बात करें तो हाल ही में दोस्तों एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा यहाँ पे जो है सार्थक एक पहल है वो भी शुरू की गई है, इमेज में आप देख पाएंगे। और जो ये सार्थक पहल है ये हेल्प करेगी दोस्तों अपनी जो नई एजुकेशन पॉलिसी है इंडिया में उसको इंप्लीमेंट करने में, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखेंगे। सार्थक पहल की शुरुआत जो है रमेश पोखरियाल निशंक जी द्वारा भी की गई है। अगला क्वेश्चन अगर हम बात करें थर्टी सेवन है कि हिंद महासागर में ऑपरेशन फ्रीडम ऑफ नेविगेशन निम्न में से किस देश के द्वारा हाल ही में आयोजित किया गया है?
इसका अगर हम यहाँ पे सही आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन नंबर आप फोर देखेंगे, अमेरिका के द्वारा यहाँ पे ये आयोजित किया जा रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल आपका करेक्टली मैच करेगा, ध्यान में रखें। अगला क्वेश्चन आप पे आपके लिए होगा कि निम्न में से कौन हाल ही में नए राजस्व सचिव के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अगर हम यहाँ पे न्यू रेवेन्यू जो सेक्रेटरी यहाँ पे बनाए गए हैं दोस्तों, उनका नाम यहाँ पे देखेंगे तो ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे तरुण बजाज जी को यहाँ पे नए राजस्व सचिव के रूप में चुना गया है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आप ध्यान में रखेंगे, इमेज में भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें, क्वेश्चन यहाँ पे है थर्टी नाइन की, निम्न में से भारत की ओर से विश्व Bank एंड जो आईएमएफ की एक सौ तीनवीं जो बैठक हुई थी दोस्तों, विकास समिति बैठक, उसमें किसने भाग लिया था भारत की ओर से। अगर हम यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो ध्यान में रखेंगे किसने भाग लिया है, तो निर्मला सीतारमन जी द्वारा यहाँ पे इसमें भाग लिया गया है, जिन्होंने वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा इसमें पार्टिसिपेट किया। तो ऑप्शन नंबर टू जो है आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा, यहाँ पे आप इमेज में देख पाएंगे। एंड अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा फोर्टी का है कि हाल ही में भारतीय सेना के किस लेफ्टिनेंट कर्नल ने सबसे तेज़ एकल साइकिलिंग के लिए दोस्तों दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो हैं वो तोड़ दिए हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्या नाम है दोस्तों उनका। यहाँ पे अगर हम सही आंसर की बात करेंगे तो Bharat Pannu will be the correct answer. Option number two आप यहाँ पे देखेंगे जो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। एंड यहाँ पे आप इनके यहाँ पे इमेज में भी देख पाएंगे, ये हैं भरत पन्नू जिन्होंने दो वर्ल्ड गिनीज बुक रिकॉर्ड को यहाँ पे तोड़ दिया है सबसे फास्ट साइकिलिंग करके। अगला क्वेश्चन यहाँ पे होगा, निम्न में से किसको हाल ही में knight of the order of arts and letters सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे guys knight of the order of जो आर्ट लेटर्स अवार्ड है ये किस में को दिया गया है, तो यहाँ पे आप देखेंगे ऑप्शन नंबर थ्री गुनीत मोंगा जी को यहाँ पे ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये एक प्रसिद्ध फिल्म निर्माता हैं गुनीत मोंगा, एंड इमेज में भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि हाल ही में यूएई के शीर्ष नागरिक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है। अगर हम बात करें यहाँ पे यूएई टॉप सिविलियन अवार्ड जो दिया गया है दोस्तों हाल ही में, ये दिया गया है यूसुफ अली। ऑप्शन नंबर टू आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा, तो इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। एंड आगे अगर हम देखें तो यहाँ पे आप इमेज में देख पाएंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए यहाँ पे कि हाल ही में जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में कौन शीर्ष पर रहा है। तो यहाँ पे वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो आपको यहाँ पे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो है दोस्तों ऑप्शन नंबर वन में आप देख पाएंगे, जो बिल्कुल आपका यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा। तो ये भी ध्यान में रखें, फर्स्ट ऑप्शन जो है आपका राइट आंसर रहेगा। यहाँ पे हम इसके बारे में नोट करते हैं कि 2020 की रैंकिंग में विश्व की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में दोस्तों हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो है वो पहले स्थान पर रही है। सेकंड नंबर पे बात करें तो स्टैनफोर्ड एंड थर्ड नंबर पर जो है आपकी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी जो है वो रही है। तो यहाँ से आपको इतना देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि अप्रैल 2021 में हुए जो बाफ्टा अवार्ड हुए हैं दोस्तों, बाफ्टा की फुल फॉर्म जरूर से ध्यान में रखेंगे, the British Academy of film और टेलीविजन आर्ट्स जो है दोस्तों ये बेस्ट फिल्म अवार्ड है, ये किसे दिया गया है। तो यहाँ पे बेस्ट फिल्म का अवार्ड बाफ्टा 2021 अप्रैल में जो हुआ है, बेस्ट फिल्म अवार्ड किसे मिला है, तो फिल्म का नाम होगा दोस्तों यहाँ पे नोमैडलैंड। ऑप्शन नंबर वन आप यहाँ पे नोट करेंगे, बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, तो इसको जरूर से याद रखेंगे। नोमैडलैंड जो है यहाँ पे फिल्म है जिसको बेस्ट फिल्म अवार्ड का यहाँ पे पुरस्कार दिया गया है। इसके अलावा हम बाफ्टा अवार्ड्स के बारे में यहाँ पे और भी जानते हैं।
तो यहाँ पे आप देखेंगे विजेताओं की हम सूची की बात करेंगे तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म हमने अभी देखी नोमैडलैंड है। अगर हम बात करें यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ जो निर्देशक हैं दोस्तों वो भी नोमैडलैंड के जो निर्देशक हैं दोस्तों क्लो झाओ, उनको यहाँ पे इससे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और अगर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में किसको चुना गया है तो एंथनी हॉपकिंस जो हैं, जिन्होंने फिल्म द फादर में एंथनी का रोल प्ले किया है यहाँ पे, तो उनको सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो है यहाँ पे अवार्ड मिला है। अगर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में किसको सेलेक्ट किया गया है तो यहाँ पे फ्रांसिस मैकडोरमंड जो हैं दोस्तों यहाँ पे इन्होंने भी नोमैडलैंड में ही जो है यहाँ पे अभिनेत्री का रोल अदा किया है, तो ये भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम देखें तो सर्वश्रेष्ठ लघु फिल्म का जो अवार्ड मिला है दोस्तों वो उस मूवी का नाम रहेगा यहाँ पे द प्रेजेंट। और ऐसे ही अगर हम देखें सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड जो फिल्म का अवार्ड मिला है वो सोल फिल्म को मिला है, तो एनिमेटेड अवार्ड सोल फिल्म और लघु फिल्म में द प्रेजेंट, तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, आने वाले किसी भी आपके लिए एग्जाम के लिए इनमें से जरूर पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा 45 का कि हाल ही में द्विवार्षिक आईएएफ कमांडर सम्मेलन 2021 कहाँ पर आयोजित हुआ है। तो अगर हम बात करें आईएएफ कमांडर कॉन्फ्रेंस 2021 दोस्तों ये कहाँ पर आयोजित हुआ है, ये हुआ है न्यू दिल्ली में। ऑप्शन नंबर 2 आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा, इंपॉर्टेंट है। एंड यहाँ पे हम जानते हैं आईएएफ के बारे में, इंडियन एयरफोर्स दोस्तों जिसका हेडक्वार्टर है यहाँ पे न्यू दिल्ली में। एंड अगर इसकी स्थापना की बात करेंगे तो 8 अक्टूबर 1932 को जो है यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स की स्थापना हुई थी। अगर हम बात करें कमांडर इन चीफ जो होते हैं दोस्तों वो होते हैं प्रेसिडेंट, हमारे अभी प्रेसिडेंट कौन है, रामनाथ कोविंद जी। एंड अगर हम एयर चीफ मार्शल की बात करेंगे एयरफोर्स में तो वो हैं दोस्तों राकेश कुमार सिंह भदौरिया। तो ये भी आप जरूर से डिटेल को ध्यान में रखें। नेक्स्ट अगर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि निम्न में से कौन हाल ही में एन सी ए ई आर के लिए महानिदेशक के रूप में चुने गए हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे अगर हम यहाँ पे महानिदेशक की बात करेंगे एन सी ए आर के दोस्तों तो यहाँ पे चुने गए हैं पूनम गुप्ता को यहाँ पे बनाया गया है। ऑप्शन नंबर 4 आप देखेंगे जो बिल्कुल करेक्टली यहाँ पे आपका मैच करेगा, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। आइए तो यहाँ पे आप देख पाएंगे इमेज में भी एंड आप नोट करेंगे पूनम गुप्ता दोस्तों जो पॉलिसी थिंक टैंक यहाँ पे अगर हम बात करें एन सी ए ई आर की तो national council of applied economic जो रिसर्च है दोस्तों इसकी फुल फॉर्म रहेगी, जरूर से ध्यान में रखेंगे। और यह दोस्तों जो है वो इस पद को संभालने वाली फर्स्ट वीमेन है दोस्तों, तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। फर्स्ट वीमेन है दोस्तों जो एन सी ए ई आर की यहाँ पर जो है महानिदेशक के रूप में चुनी गई है पूनम गुप्ता जी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि हाल ही में भारत के नए 24वें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बनाए गए हैं। तो ट्वेंटी फोर्थ दोस्तों chief election commissioner of India, most important question रहेगा यहाँ पे, कौन बनाए गए हैं। और इसके साथ ही ये डिजिट ध्यान में रखेंगे 24वें नंबर के जो बनाए गए हैं इस बार, तो उनका नाम यहाँ पे होगा दोस्तों सुशील चंद्र। ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे 2 देखेंगे तो सुशील चंद्र जी जो हैं दोस्तों यहाँ पे अभी हाल ही में 24वें नंबर के जो है मुख्य चुनाव आयुक्त बनाए गए हैं। इससे पहले अगर हम बात करें तो कौन थे दोस्तों, ऑप्शन नंबर 1 में आप देख सकते हैं कि सुनील अरोड़ा जो है दोस्तों वो यहाँ पे 23वें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त थे, अभी 24वें बने हैं सुशील चंद्र। तो ये आप जरूर से ध्यान में रखें। एंड यहाँ पे आप इमेज में भी इनको देख पाएंगे, ये हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे यहाँ पे होगा, हाल ही में कौन नाडा के नए महानिदेशक के रूप में चुने गए हैं। अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के बारे में, तो नाडा के जो डायरेक्टर जनरल ऑफ जो चुने गए हैं यहाँ पे, उनका नाम होगा सिद्धार्थ लोंगजाम। ऑप्शन नंबर वन आप यहाँ पे नोट कर पाएंगे, जो बिल्कुल आपका सही आंसर रहेगा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे आप नाडा की बात आई है तो इसके बारे में हम थोड़ा सा जानते हैं। तो यहाँ पे नाडा की फुल फॉर्म जरूर से ध्यान में रखेंगे, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी जो है इसकी फुल फॉर्म रहती है। एंड यहाँ पे जो हेडक्वार्टर है दोस्तों नाडा का वो है यहाँ पे न्यू दिल्ली में। सीईओ है हाल ही में बात करें तो नवीन अग्रवाल, और जो इसकी स्थापना हुई थी वो दो हज़ार पाँच में चौबीस नवंबर को इसकी स्थापना हुई थी। और हाल ही में जो है दोस्तों यहाँ पर आपने देख ही लिया है, जो महानिदेशक के रूप में चुने गए हैं वो हैं सिद्धार्थ लोंगजाम। तो ये ध्यान में रखें। एंड नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए होगा कि निम्न में से किसने ICC player of the month award जीता है। तो यहाँ पे आपके सामने यहाँ ऑप्शन है गाइस, इनमें से किसने ICC player of the month award जो जीता है, यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर नोट करेंगे, भुवनेश्वर कुमार के द्वारा यहाँ पे जो है इस अवार्ड को जीता गया है इस बार। तो ऑप्शन नंबर फोर आप यहाँ पे देखेंगे बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा एंड यहाँ पे इमेज में भी देख पाएंगे। अगला क्वेश्चन अगर हम देखें यहाँ पे तो है कि निम्न में से किसे सर रिचर्ड हेडली पदक से सम्मानित किया गया है। अगर हम यहाँ पे बात करें दोस्तों, सर रिचर्ड हेडली जो मेडल दिया गया है हाल ही में वो इस बार मिला है दोस्तों केन विलियमसन को। ऑप्शन नंबर टू आप यहाँ पे देखेंगे, जो न्यूजीलैंड के दोस्तों यहाँ पे क्रिकेट प्लेयर हैं, तो केन विलियमसन ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइज, छः साल में लगातार जो है यहाँ पे चौथी बार सर रिचर्ड हेडली पदक से इनको यहाँ पे सम्मानित किया गया है। ये जो है दोस्तों न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं एंड यहाँ पे आप नोट भी कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देख पाएंगे कि निम्न में से किस देश ने दो हज़ार बाईस में चंद्रमा पर रोवर, जिसका नाम इस बार रखा गया है राशिद, भेजने की घोषणा की है। तो यहाँ पे दोस्तों जो राशिद रोवर है चंद्रमा पर दो हज़ार बाईस तक, पहले इसको दोस्तों दो हज़ार चौबीस तक भेजने की घोषणा की थी, लेकिन अब दो हज़ार बाईस तक बोला है। तो यहाँ पे किसके द्वारा ये निर्णय लिया गया है दोस्तों, यूएई। ऑप्शन नंबर वन आप यहाँ पे देखेंगे जो बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। तो यूएई के द्वारा दो हज़ार बाईस में दोस्तों चंद्रमा पर रोवर राशिद भेजने की यहाँ पे घोषणा की गई है। एंड यहाँ पे आप देख भी पाएंगे, अगर हम यूएई की बात करें तो यूनाइटेड अरब अमीरात जो इसको बोलते हैं, जिसकी कैपिटल है दोस्तों यहाँ पे अबू धाबी, ये इसका फ्लैग सिंबल है, ये भी आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे लिए कुछ महत्वपूर्ण जो इंपॉर्टेंट डेज होते हैं, तो April Month के जितने भी सिलेक्टिव डेज हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे उनको हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट आपके लिए यहाँ पे देख पाएंगे दोस्तों उत्कल दिवस या फिर जिसको हम उड़ीसा दिवस भी बोल सकते हैं, वो मनाया जाता है एक अप्रैल को। नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी नोट करेंगे, विश्व स्वास्थ्य दिवस जो होता है दोस्तों वो सात अप्रैल को मनाया जाता है, और जो विश्व होम्योपैथी दिवस होता है वो यहाँ पे आपका दस अप्रैल को मनाते हैं। अगर हम बात करें विश्व अर्थ डे या फिर पृथ्वी डे दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो ये मनाया जाता है आपका बाईस अप्रैल को, ध्यान में रखेंगे। एंड जो राष्ट्रीय पंचायती दिवस है दोस्तों ये हर बार मनाया जाता है चौबीस अप्रैल को। तो यहाँ पे ये माह के कुछ महत्वपूर्ण दिवस थे दोस्तों जो हमने डिस्कस किए। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं important days of the month, इनको जरूर से नोट कर लेंगे दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। एंड तो यही था गाइज हमारा आज का महत्वपूर्ण session. कैसा लगा लाइक कमेंट कर जरूर बताएं। इसके अलावा अदर टॉपिक वीडियोस भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। Hope you enjoy this video. तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Till then live your life, live your dreams. Thanks for watching.